मेरे परिवार जानों एक तरफ आपके इस सेवक का सेवा भाव है और दूसरी तरफ राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार का लूट तंत्र है राजस्तान के किसान ने कर्मचारी ने व्यापारी ने सब ने इमानदारी से टैक्स दिया लेकिन बदले में उनको क्या मिला तूटी फूटी सडकें गलिया नालिया बिजली का अभाव पानी का अभाव कमर तोड महंगाई और बेरोजगारी जो पैसा गरी मद्दमबर किसान के हित में लगना चाहिए था उसको विधायक मंत्री लूट गए उसको खनन माफिया पेपर लिक माफिया ट्रांसपर पोस्टिंग माफिया इस जमात ने लूट लिया आसपास के राज्यों में देखिए ए राजस्तान में देखिए उत्तर प्रदेश में पैट्रोल का दाम देख लीजिए पडोस में गुजरात है उसका पैट्रोल का दाम देख लीजिए पडोस में हर्याना है उसका पैट्रोल का दाम देख लीजिए ये तीनों राज्य रा प्राजपा की सरकार है आपको यहां जो पेट्रोल डिजल का भाव पैसा देना पड़ता है वहां उससे 12-13 रुपया कम है यहां आपको 12-13 रुपया लीटर पर जादा देना पड़ता है यह माल चोरी किसके लिए कर रहे हो रहे है जादूगर इससे आम खाने पिने के सामान से लेकर आप इसी चाहिए खेती की लागत तक कई गुना बढ़ गई है केंद्र सरकार ने पैट्रोल के दाम गटाए बाजपा की राज सरकारों ने पैट्रोल के दाम गटाए लेकिन राजस्तान की कॉंगरे सरकार ने उपर से आप से जादा पैसा वसूल करके आप से हजारों करोड रुपये मार लिए जब भी आप अपनी गाड़ी में पैट्रोल भराएं तो ये जरूर याद रखे कि जो पैसा आप दे रहे हैं उसका हिस्सा कॉंग्रेस की लूट का हिस्सा है और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि तीन दिसंबर के बाद यहाँ जब भाजपा की सरकार बनेगी ये पैट्रोल के दामों की कीमतों की समिक्षा होगी और जो भी गरीब मद्दमबर किसान के हित्मे होगा वो निरनय भी लिया जाएगा मेरे परिवार जनो जहां भी कॉंग्रेस की सरकार होती है वहाँ उसकी प्रासबेक्ता ब्रश्टाचार और भाई भतियावाद होती है कॉंग्रेस कभी आपकी जरुरतों की चिंता नहीं रहती अब तो कॉंग्रेस राजस्तान में नशे के तसकरों को भी बढ़ावा दे रही है अभी हमारे साथी मुझे बता रहे थे कि हमारे लिए बहुत बड़ी चिंता का विशय है हम अपने बच्चों को कैसे बचाएं हर मा रात राद पर रोती रहती हैं कहीं बच्चे इस बुरी आद में नफस जाए ड्रोन से नशा आएं राधतान सरकार सोती रहे और कहते हैं पुलिस को भी पांचों उंगली गीमे हो गई है भाई यो बहनों ये नशा हमारे बच्चों को ही नहीं हमारे भविश्य को भी तबाह कर देगा बर्बाद कर देगा एक एक परिवार को बर्बाद कर देगा मैं आपको भरोसा देता हूँ यहां भाजपा सरकार बनते ही नशे के तसकरों पर ऐसी कारवाई होगी ऐसी कारवाई होगी इसे सुन करके देख करके और लोग भी काम जाएं इतनी कठोरता से काम करेंगे